सो दोस्तों, अगर आप एक फेसबुक यूज़र हैं और आपने फेसबुक पे कोई ग्रुप क्रिएट किया है और आप ग्रुप क्रिएट करने के बाद उसमें कोई एडिशनल सिक्योरिटी प्राइवेसी अप्लाई करना चाहते हैं और आपको पता नहीं है एग्जैक्टली कि क्या क्या आप प्राइवेसी अप्लाई कर सकते हैं अपने facebook group में, तो आज इस Video में देख लीजिए। आज इस Video में मैं आपको बताने वाला हूं कौन-कौन से आप प्राइवेसीज एंड सिक्योरिटी अप्लाई कर सकते हैं अपने फेसबुक अकाउंट पे क्रिएट किए गए facebook group पे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है अपने एक वेब ब्राउज़र पे। अगर आप चाहें तो फेसबुक का ऑफिशियल एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हैं। ऊपर आप यहाँ पे देखेंगे लॉगिन करने के बाद आपको ऊपर दिखाई दे रहा है थ्री डॉट्स, आप उस पर क्लिक कर लें। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ग्रुप का ऑप्शन दिखाई देता है। चूँकि हम यहाँ पे डेडिकेट बात करने वाले हैं सिर्फ ग्रुप्स की, तो जैसे ही आप ग्रुप्स पे क्लिक करेंगे तो ग्रुप्स पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जितने भी ग्रुप्स आपने ज्वाइन करके रखे हुए होंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर जा सकते हैं। फिलहाल चूंकि आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी की बात करनी है तो ये सारा कुछ आप अपने ही ग्रुप में कर पाएंगे। उसके लिए ऊपर आपको यहाँ पे देखना है, यहीं पे आपको दिखाई देगा, स्क्रॉल करके देख लीजिए। आपने भी कोई ग्रुप क्रिएट किया होगा तो वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आप चाहे तो नाम से भी सर्च कर सकते हैं। मैंने इसको जस्ट क्रिएट किया है थोड़ी देर पहले, तो मैं आपको इस पर टैग करके, चूंकि इसी की प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी की बात करने वाले हैं हम, तो यहाँ पे हम इस ग्रुप पे अपने पहुँच गए हैं जो कि मैंने क्रिएट कर लिया है। क्रिएट करने के बाद अब हमें क्या करना है, हमें इस ग्रुप पे एडिशनल प्राइवेसीज एंड सिक्योरिटीज़ को अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहला काम जो करना है, यहाँ पे आप क्लिक कर लीजिए मैनेज। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे मैनेज पे तो आप देखेंगे ऑलमोस्ट काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये ग्रुप मैंने जस्ट क्रिएट किया है और ये एडमिन होम पे मैं पहुंच चुका हूं, जहां से हम एडमिन से संबंधित सारी सेटिंग्स अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप नीचे देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको एक ग्रुप सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए पूरी की पूरी लिस्टिंग यहाँ पे आ गई है। एक एक करके जरा समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो ऊपर आपको नाम दिखाई दे रहा है। अगर आपको नाम चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करिए, जो नाम मैंने डाला हुआ है वो आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप चाहें तो यहाँ से नाम में चेंजेस कर देने के बाद आप यहाँ पे डन पे क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक वो नाम अप्लाई हो जाएगा। ऐसी डिस्क्रिप्शन जो भी डाला गया है, कवर फोटो अप्लाई की गई है। ग्रुप का टाइप आपको बदलना है, जैसे अगर आप इसको यहाँ पर पब्लिक देखिए सेट है, प्राइवेसी में पब्लिक सेट है। क्या होता है इसका मतलब मैं आपको ज़रूर समझा देता हूँ, एक बार रीड करके भी देख लीजिए। In the group and what they post, कोई भी इस पे देख सकता है, व्यू कर सकता है, भले ही वो इस ग्रुप का मेंबर हो या ना हो। जब भी इस ग्रुप में कोई भी पोस्ट अपलोड की जाती है, वो वीडियो या इमेज फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में होगी, भले ही इस ग्रुप का वो मेंबर नहीं होगा, फिर भी रेसिपेंट अगर चाहे तो सर्च करके इसको व्यू कर सकता है। लेकिन अगर आप इसको प्राइवेट कर देते हैं तो प्राइवेट करने से क्या होगा कि फिर ओनली वही लोग इसको व्यू कर पाएंगे जो इस ग्रुप के मेंबर्स होंगे सबसे पहले से ही। तो अपने अकॉर्डिंग आप चाहते हैं कि पब्लिकली कोई भी सर्च करे तो आप वहां से उसके लिए आप यहाँ पे प्राइवेसी पे जाते हुए ग्रुप प्राइवेसी पे आप उसको प्राइवेट कर सकते हैं। बाहर आ जाइए। इसके बाद आप नीचे देखेंगे आपको दिखाई दे रहा है ग्रुप हाइड ग्रुप। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने ग्रुप को हाइड कर लें, किसी को ना दिखाई दे, तो यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा हुआ है any one can find this group. इसके जस्ट लिखा नीचे लिखा हुआ है only members can find this group. तो जैसे ही आप इस पर इनेबल कर देंगे सेकंड वाले ऑप्शन को, तो मैंने पहले ही बताया कि ग्रुप सी सिर्फ मेंबर्स को ही दिखाई देगा और इसके अलावा किसी को नहीं दिखाई देगा। और नीचे आप देखेंगे पोस्ट का फॉर्मेट क्या रहेगा, वो आप यहाँ से इवेंट्स हैं, फाइल्स हैं, जी आई एफ्स हैं, लाइव वीडियोज़ हैं, पोल्स हैं, यानी पोल्स मतलब क्विज कॉन्टेक्स्ट एक प्रकार से आप कह सकते हैं जिसमें हम सर्वेज वगैरह अपलोड करते हैं। यहाँ पर वो चीज़ें दे रखी हैं। अगर आपको इनमें भी चेंजेस करने हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करते हुए आप उनको व्यू कर सकते हैं और व्यू करने के साथ आप उनको रिमूव कर सकते हैं। मैंने तो अभी किया नहीं है फ़िलहाल, मैंने आपको पहले बताया कि ये वीडियो सिर्फ जानकारी करने के लिए है। तो इस तरीके से आप अपने ग्रुप में सेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने facebook group बनाया है, उसका नाम चेंज करना है तो नाम भी आप ऐसे चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा उसका टाइप चेंज कर सकते हैं और उसके फॉर्मेट में जो भी चाहें आप बदलाव कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पे हिट कर सकते हैं ताकि जैसे ही कोई भी नया वीडियो अपलोड होता है आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे, अपना ख्याल रखें, बाय बाय एंड टेक।